Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains. Well, आज के इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? Well, हमने chapter नंबर एट के सारे टॉपिक्स पढ़ लिए, हमने सारे सब टॉपिक्स देख लिए। अब बारी आती है उसके सॉल्यूशन की। तो आज इस Video में मैं आपको बताऊंगी chapter नंबर एट का NCERT solution. तो चलिए देरी किस बात की, शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला जो क्वेश्चन है आपसे पूछा गया है, take the most suitable answer in question one and two. ठीक है, वेल दो क्वेश्चंस हैं, उसमें आपको सही आंसर बताना है। In addition to rock particles the soil contains. Well, soil के अंदर रॉक के पार्टिकल्स के साथ साथ और कौन कौन सी चीज होती है? हवा, पानी, air and water, water and plants, minerals, organic matter, air and water, या फिर वाटर, एयर एंड प्लांट्स। तो वेल एयर और वाटर तो होता ही है। प्लांट्स होते हैं क्या soil के अंदर? नहीं, ऊपर की तरफ होते हैं। तो जो आपका पहला ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन है, ये तो थोड़ा सा गलत है। वाटर, एयर एंड प्लांट्स भी थोड़ा सा गलत है। लेकिन यहाँ पर बारी आती है एयर एंड वाटर की। तो क्या सिर्फ एयर और वाटर होता है? जी नहीं, इसके साथ साथ होता है minerals, organic matter, air and water. तो इसलिए इसका क्या सही आंसर होना चाहिए? ये होगा in addition to the rock particle, the soil contains mineral, organic matter, air and water. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The water holding capacity is highest in. तो पानी को होल्ड करने की जो कैपेसिटी होती है वो सबसे ज्यादा किस में होती है? तो ऐसी soil में होगी जिसके पार्टिकल छोटे-छोटे हो और बहुत पास-पास में हो, ताकि वो पानी को एक जगह से दूसरी जगह जाने ना दे। तो ऐसी कौन सी soil होती है? तो वेल सैंड soil कैसी होती है? तो अगर सैंड soil की बात करें तो उसके जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े दूर-दूर होते हैं। ठीक है, अब इसमें अगर पानी डाला जाएगा तो ये आसानी से कहाँ से कहाँ पहुंच जाएगा, एक जगह से दूसरी जगह, और ये पानी को होल्ड नहीं कर पाएगा। दूसरा टाइप का जो आपका सैंड है वो है आपका क्लेई soil. तो क्ले में क्या होता है, बहुत छोटे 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 पार्टिकल्स होते हैं जो आपस में इस तरह से जुड़े हुए रहते हैं। तो अगर इस तरीके के पार्टिकल्स में मैं पानी को डालूंगी तो पानी को थोड़ा टाइम लगेगा, भाई ये इधर जाएगा इधर जाएगा, और मतलब ये अच्छी तरीके से पानी को होल्ड कर पाएगा। लूमी soil कैसी soil होती है भाई? ना तो बहुत ज़्यादा फाइन होती है, ना बहुत ज़्यादा कैसी होती है, बहुत ज़्यादा दूर दूर भी नहीं होते, मतलब लगभग कुछ इस तरह के। ठीक है, तो अगर इस तरीके की soil है तो इसमें कैसा होगा, as compare to sandy soil, इसमें जो पर्कुलेशन होगा या पानी को होल्ड करने की जो इसमें कैपेसिटी होगी वो इससे ज़्यादा होगी सैंडी से, और किससे कम होगी, क्ले से कम। ठीक है, तो भाई ये जो पर्कुलेशन है इसका, वह जो पानी को होल्ड करने की जो कैपेसिटी है वो एवरेज होती है। तो mixture of sand and loam भी हो सकता है क्या? तो सैंड अगर मिला दिए जाएगी, अगर इसमें आपने सैंड मिला दी मतलब पार्टिकल्स को आपने दूर दूर कर दिया, तो ये अच्छी तरीके से पानी को होल्ड नहीं कर पाएगा। तो अगर मैं देखूं कि इन तीनों टाइप की क्ले में सबसे बेहतर तरीके से पानी को कौन होल्ड करेगा, तो सबसे बेहतर तरीके से आप डायग्राम को देखकर ही समझ सकते हैं, सबसे बेहतर तरीके से पानी जो है वो क्ले टाइप की जो soil है वो होल्ड कर पाएगी। तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या होना चाहिए, इसका ऑप्शन होना चाहिए ऑप्शन नंबर सेकंड क्ले। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। So the water handling capacity is highest in clay soil, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट जो थर्ड क्वेश्चन है ये है मैच द कॉलम, आपको बताना है कि भाई कौन सा सही ऑप्शन होगा। A home for living organism, living organisms कहाँ रहते हैं? तो जितने भी सॉइल्स होती हैं उसमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं। अब आप सोचेंगे अर्थवॉर्म्स तो रेत में नहीं रहते, सैंड में नहीं रहते, फिर तो दूसरे तरीके तरीके के लिविंग ऑर्गेनिजम्स रहते हैं ना वहाँ पर। ज़रूरी तो ना है कि हर जगह अर्थवॉर्म्स हो, हाँ, सारे तरीके के लिविंग ऑर्गेनिजम्स की बात की गई है। तो जितने टाइप के आपकी सॉइल्स हैं सभी में ये लिविंग ऑर्गेनिजम्स रह सकते हैं, इसलिए ए जो फर्स्ट है उसका आंसर क्या होगा, उसका आंसर होगा option number B. Upper layer of the soil, तो soil की जो ऊपर वाली लेयर होती है उसमें क्या होता है, उसमें सबसे ज्यादा क्या होगा, वो या तो डार्क कलर की होगी, उसमें हम्स होते हैं, प्लांट उसमें ग्रो करेगा, मतलब प्लांट वहां से दिखाई देगा आपको। तो जो अपर लेयर ऑफ soil है उसके लिए जो बेस्ट ऑप्शन हमें दिख रहा है ये तो अपन ऑलरेडी दे चुके हैं ना, उसके लिए जो सबसे अच्छा ऑप्शन होगा वो ये होगा कि वो डार्क कलर का होगा, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें जो हैं वो तो इसको सूट नहीं कर रही, तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा dark in colour. Sandy soil, अब सैंडी soil कैसी soil होती है भाई, जिसके पार्टिकल दूर दूर हो और वो थोड़ा सा पानी को कम एब्जॉर्ब करे, तो ऐसी soil आपकी सैंडी soil होती है। तो इसके लिए बेहतर आ, क्या होना चाहिए ऑप्शन, लार्ज पार्टिकल्स या फिर small particles in packed tight, lesser amount of humps. तो अगर देखा जाए तो लार्ज पार्टिकल्स जो है वही सैंडी soil को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा option number A. Middle layer of the soil, अब अगर मिडिल लेयर की बात की जाए तो soil की जो मिडिल लेयर होती है उसमें क्या हम्स होंगे? जी नहीं, तो स्मॉल ये हो जाएगा आपका लेसर अमाउंट ऑफ हम्स, ठीक है। एंड क्ले soil कैसी soil होती है जिसमें छोटे छोटे पार्टिकल होते हैं, बहुत पास पास होते हैं, तो यही ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है, small particles and packed tight, तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ई। चलिए यहाँ से देख लेते हैं क्या हम सही हैं, तो जी हाँ, Middle layer of soil is lesser amount of humps, sorry last वाला था इसको अपन डी मैंने ई गलती से लिख दिया है तो ये डी है। So a home for living organism is all kinds of soil. Upper layer of the soil is dark in colour, sandy soil is large particle soil, middle layer of the soil is lesser amount of humps and the clay soil is small particles and packed tight. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड का सॉल्यूशन। आई होप आपको क्लियर हुआ है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। I explain how soil is formed. अब आपको ये बताना है कि soil कैसे बनती है। तो याद रखिएगा कि जो आपकी रॉक्स होती हैं, क्या होती है, बड़ी बड़ी सी चट्टानें, ठीक है, इनमें हो की होती है वेदरिंग की प्रोसेस। अब ये वेदरिंग की प्रोसेस क्या होती है भाई? वेदरिंग का मतलब ये जो रॉक्स है ना, ठीक है, ये कई बार आपने देखा होगा कि टूट करके चट्टानें गिर रही हैं और रास्ते ब्लॉक हो गए, तो ये गिर जाती हैं। किसकी वजह से गिरती हैं? ये वेदरिंग की प्रोसेस की वजह से होती है। तो विंड की वजह से या वाटर की वजह से या फिर दूसरे कुछ फिनोमिनास, ठीक है, अर्थक्वेक भी आ जाता है या बहुत सारे फिनोमिना हो सकते हैं। इन सब की वजह से रॉक क्या हो जाती है, टूट कर ये गिर जाती है, ठीक है। अब धीरे धीरे इस पानी की वजह से, विंड की वजह से ये इधर उधर जाएंगी, टकराव होगा, ठीक है, तो इनके कोरिजन की वजह से क्या होने लग जाता है, ये छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट जाती हैं, ठीक है। किस में टूट जाती है ये? पार्टिकल्स में, ठीक है, थोड़ी सी मिडिल टाइप्स ऑफ पार्टिकल्स। ये जो पार्टिकल्स हैं वो हवा और पानी की मदद से, विंड एंड वाटर की मदद से फिर कहाँ पहुंच जाते हैं, आपके अलग अलग जगह पर। धीरे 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 ये बहुत ज़्यादा इनका क्या हो जाता है, इसमें घर्षण होता है, इनका कोरिजन होता है, बहुत ज़्यादा ये और स्मॉल पार्टिकल्स में टूट जाते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होगा, ऑल और स्मॉल पार्टिकल्स में टूटेंगे, ठीक है। फिर ये नदी तालाब से बहते हुए इधर उधर जाते हैं और ज़्यादा इनका छोटे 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 पार्ट्स में, में क्या हो जाते हैं, टूट जाते हैं और फिर फाइनली एक ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं जो कि क्या कहलाता है, जो कि कहलाता है soil, ठीक है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है कि एक रॉक जो कि विंड वेदर की कंडीशन की मदद से, वेदरिंग जिसको आप कहते हो, उसकी मदद से छोटे पार्टिकल में टूटता है, फिर और छोटे पार्टिकल में टूटता है, फिर यहाँ वहाँ जाते हुए क्लाइमेट की कंडीशन पर डिपेंड करते हुए इतने बारीक फॉर्म में हो जाता है कि वो soil कहलाने लग जाता है। अब कौन सा रॉक किस टाइप की soil में कन्वर्ट हो रहा है वो डिपेंड करता है रॉक के ऊपर। कुछ रॉक्स जो हैं वो बहुत बिल्कुल छोटे छोटे से पार्टिकल में टूट जाते हैं तो उसको अपन क्ले कहने लग जाते हैं। कुछ जो होते हैं वो भाई बड़े बड़े पार्टिकल्स में होते हैं तो उनको आप सैंड्स कहते हो, जो कि जनरली ऐसे एरिया में होते हैं जहाँ पानी की कमी हो। पानी की वजह से क्या होता है, ये जो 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 रॉक्स के पार्टिकल्स हैं ना वो बहुत ही ज़्यादा छोटे हो जाते हैं, तो इसीलिए वहाँ पे क्ले ज़्यादा मिलता है।
तो ये सब डिपेंड करता है कई दिनों से बनी हुई, कई सालों से बनी हुई प्रोसेस से। तो कई सालों की प्रोसेस से बने हुए रॉक्स जो है जब छोटे-छोटे पार्टिकल में, बहुत ही छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाए तो उसको हम कहते हैं soil. ठीक है, तो इसका आंसर आप कैसे दे सकते हैं, तो ज़रा देखिए, soil is formed through the process of weathering. ये वाली जो नाम है ये ज़रूर आपको याद रखना है कि जो वेदर से बना हुआ वेदरिंग है इसको आप ज़रूर लिखें। तो soil किस प्रोसेस से बनता है? वेदरिंग की प्रोसेस से। Weathering is a process of physical breakdown and chemical decomposition of rocks. ठीक है, किसका ये डिकम्पोजिशन है? फिजिकल और केमिकल डिकम्पोजिशन। फिजिकल मतलब फिजिकली तो टूटता ही है, केमिकल का मतलब क्या होता है, जब कोई चीज़ टूटती है तो उसके केमिकल जो कंपोजिशन होता है उसमें भी क्या होते हैं, चेंजेस होना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए क्या हो जाएगा, the weathering is a process of physical breakdown and chemical decomposition of the rocks and minerals near और at the surface of the earth. ठीक है, जो भी मिनरल्स हैं वो इसके साथ में मिल जाएंगे। ठीक है, यहाँ वहाँ जाते जाते उस क्ले के साथ में, उस soil के साथ में मिलते जाते हैं। ठीक है, और इस तरह से ये जो प्रोसेस है वो पूरी होती है। This physical and chemical decomposition is primarily done, done by wind, water and climate. ये जो physical और जो chemical changes rocks के साथ में हो रहे हैं वो कौन करता है? Wind, water और climate. As a result of this process, large rock pieces are converted into smaller pieces, eventually to soil. ऐसे जैसा मैंने आपको बताया था, ये जो large particles हैं rocks के, फिर क्या होते हैं, बड़े-बड़े particles से छोटे-छोटे particle और धीरे-धीरे soil में convert हो जाते हैं। तो ये जो पूरी process है ये भाई अपनी natural process ही है, हम ये soil नहीं बना सकते, हमारे natural phenomena होता है। अर्थ में ऐसी सारी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से ये जो rocks हैं वो धीरे-धीरे soil में convert हो जाते हैं। क्लियर? चलिए, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आपका खत्म होता है फोर्थ। आगे बढ़ेंगे कि question number five, how is clay soil useful for crops. अब चलिए, तो क्ले soil जो है वो क्रॉप्स के लिए कैसे यूजफुल है इसके बारे में ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। तो क्ले soil कैसी होती है, जिसके फाइन पार्टिकल्स हो, जिसमें बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, इतने छोटे पार्टिकल्स कि ये पानी को अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेती है, उनको परकुलेट नहीं करती है, बहुत ही प्रॉपर तरीके से उसको मॉइस्चर को मेंटेन करके रखती है। तो ऐसी कौन-कौन सी क्रॉप्स हैं जिनको ऐसी ज़रूरत पड़ती है? तो जितनी भी आपकी फलीदार चीज़ें चीज़ें होती हैं, ग्राम्स होते हैं, वीट्स होती हैं, ठीक है, इन सभी को ऐसी क्ले की ज़रूरत पड़ती है, ऐसी soil की ज़रूरत पड़ती है ताकि ये अपने मॉइस्चर कंटेंट को मेंटेन करके रख सकें। ठीक है, तो ऐसी कौन सी फसलें, ऐसी कौन सी soil है भाई, क्ले soil जो है वो ऐसी क्रॉप्स को मदद करती हैं। तो वेल कि क्ले soil जो है क्योंकि वो बहुत अच्छी तरीके से पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है, पर्कुलेशन थोड़ा कम होता है और मॉइस्चर को मेंटेन करके रखती है। ठीक है, साथ ही साथ इसमें जो फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलिटी जो होती है इस क्ले की, वो बहुत अच्छी होती है। इसी कारण से हम इसका यूज़ ऐसी क्रॉप्स में करते हैं जो कि हमारे अनाज वाली होती हैं, जो स-, जो आपकी सिरेलैक, सिरेल जो आपकी क्रॉप्स होती हैं उनमें हम इनका यूज़ करते हैं। जैसे कि following are the properties of clay soil, जैसे it it has a very good water holding capacity and it is rich in organic matter. ये दोनों चीज़ें आप याद रख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको और कोई पॉइंट है दिमाग में तो वो भी हम लिख सकेंगे इसमें। For growing crops such as wheat, gram and paddy, the soil that is good at retaining water and rich in organic matter is suitable. Therefore, clay soil having these characteristics are useful for such kind of crops. तो इसीलिए क्ले soil जिनके ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं वो हमारे लिए काफ़ी यूजफुल होती है। क्लियर? चलिए तो आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। List the difference between clay soil and sandy soil. भाई क्ले soil और सैंडी soil में आपको डिफरेंसेस बताने हैं। तो अगर पहला डिफरेंस देखें तो अकॉर्डिंग टू their particles, इसमें बहुत क्ले soil में फाइन पार्टिकल्स होते हैं, इसमें थोड़े लार्ज पार्टिकल्स होते हैं। ये एयर को अपने अंदर से पास नहीं होने देता, या फिर आप ये लिख सकते हैं it is the bad conductor of air, it is a partial good conductor. Partial इसलिए क्योंकि बहुत अच्छे से तो हवा को नहीं, लेकिन हाँ हवा इसमें पास हो सकती है, तो ये गुड कंडक्टर है। पर्कुलेशन इसमें कम होता है, इसमें ज़्यादा होता है। पानी को अच्छे तरीके से एब्जॉर्ब कर लेते हैं, ये नहीं कर पाते हैं। ये मॉइस्चर मेंटेन करते हैं, ये मॉइस्चर को मेंटेन नहीं कर सकते हैं। तो वेल ये सारे पॉइंट्स मैंने बोल तो दिए, लिखे हुए होंगे तो आपको ज़्यादा आसानी से याद होगा। तो देख लेते हैं। It has much smaller particles clay soil के, and it has a large particles. Next is it can hold good amount of water. Clay soil क्या कर सकती है, पानी को अच्छी तरीके से होल्ड कर लेती है, बल्कि जो लूमी soil है it can not hold the water. Obvious सी बात है भाई, इसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं तो छोटे छोटे इतने पास रहेंगे कि पानी रुक जाएगा, लेकिन इसके दूर दूर हैं तो पानी आसानी से बह जाएगा। It is fertile. Clay soil जो होती है वो फर्टिलाइज होती है, इसलिए अपन इसमें वीट, ग्राम्स इन सब इस तरीके की क्रॉप्स को लगाते हैं। It is not fertile, ये फर्टाइल नहीं होती। एयर कंटेंट इज लो, इसमें जो एयर कंटेंट होता है वो कम होता है। Air get trapped between the particles, इसमें जो एयर है वो ट्रैप हो सकती है। Particles are tightly packed, particles are loosely packed. Good for growing various crops, not suitable for growing crops. Loamy soil जो होता है उसमें बहुत सारे तरीके की क्रॉप्स नहीं लग सकती। ये आपके कॉटन के लिए, ऐसी सारी चीज़ों के लिए तो ठीक है, बट अपन जैसे अगर अपने को अनाज वाली फसलों की बात करें, ऐसी क्रॉप्स की जो कि आप जैसे वीट हो गई, पैडी हो गई, तो इसके लिए लूमी soil आप नहीं यूज़ करेंगे, क्ले soil का यूज़ करते हैं। क्लियर? आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। रजिया कंडक्ट, एक रजिया नाम की स्टूडेंट है, ठीक है, Razia conducted an experiment in the field related to rate of percolation. Well उसने क्या किया, एक फील्ड पर गई, एक ज, एक जगह गई, एक ज़मीन पर गई और उसने कुछ soil को लेकर के आई और उस soil से वो पर्कुलेशन टेस्ट करना चाहती है। तो she Observe that it took 40 minutes for 200 ml of water to percolate through the soil sample. अब उसने 40 मिनट लगाए 200 ml पानी को परकुलेट करने के लिए। एक soil में वो पानी डालती जा रही थी, उसने देखा कि वो कितनी देर में परकुलेट हो रहा है, दूसरी जगह से आ रहा है, तो उसको 40 मिनट लग गए। अब वो जानना चाहती है कि परकुलेशन रेट क्या है उस soil का, तो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? तो वेल आपको मैंने फॉर्मूला बताया था, total amount of water divided by total time taken to percolate the water. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन, इस फॉर्मूले का यूज हम कर लेंगे, amount of water divided by percolation time in minute. पानी का जो अमाउंट है आप एमएल में ही लेते हैं, तो उसने भी एमएल में ही लिया है। तो अमाउंट ऑफ वाटर 200 ml है, परकुलेशन टाइम इसका 40 मिनट्स था फॉर एग्जाम्पल, मतलब उसमें दिया ही हुआ है क्वेश्चन पे। तो यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, 200 ml, पर्कुलेशन टाइम है 40 मिनट्स, तो 200 ml upon 40 ml। तो उसको जब सॉल्व करेंगे तो आएगा कितना, यहाँ से आ जाएगा ये 5, ठीक है, तो हो जाएगा 5 ml पर मिनट। तो मतलब एक मिनट में 5 ml वो एब्जॉर्ब करती है, दैट मीन्स कि उसका परकुलेशन कितना है, 5 ml पर मिनट। ठीक है, तो अब इसी तरीके से आप इसमें कई सारे सैंड्स का आप भी ट्राई करके देख सकते हैं कि कितनी देर में कोई सैंड जो है आपके एरिया की वो कितनी देर में पर, पानी को परकुलेट कर रही है, उसके अकॉर्डिंग आप उसका परकुलेशन रेट निकाल सकते हैं। वेल नेक्स्ट है explain how soil pollution and soil erosion could be prevented. Well, soil pollution और soil erosion के प्रिवेंशन से पहले ये ज़रूरी है कि मैं आपको बताऊं कि इसका पॉल्यूशन क्यों हो जाता है। पॉल्यूशन के कई कारण हैं जो कि ह्यूमंस ही हैं। पहली चीज़ तो हम पॉलीथीन्स का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये जो पॉलीथीन जब आप यहाँ वहाँ फेंक देते हैं ना, ये पॉलीथीन जब soil में जाकर के मिलती है तो उसकी फर्टिलिटी को रिड्यूस कर देती है, क्योंकि पॉलीथीन में कई तरीके के केमिकल्स तो लगे ही होते हैं, साथ ही साथ ये फर्टिलाइजेशन नहीं करने देती, ना ही पानी को प्रॉपर तरीके से soil के अंदर मेंटेन करने देती है। पहला कारण तो आपका मैंने पॉलीथीन का बता दिया। दूसरा कारण है केमिकल्स। हम केमिकल्स का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। ये केमिकल्स अगर डायरेक्टली आप soil में डाल देंगे तो वो फिर से अगेन उसके पीएच वैल्यू को डिस्टर्ब कर देगा, soil जो है वो फर्टाइल नहीं रहेगी, प्रॉपर तरीके से क्रॉप्स को नहीं लगाएगी। इंडस्ट्रियल वेस्ट का डालना, इंडस्ट्रियल वेस्ट जो है वो भी क्या करते हैं, हमारी soil को पॉल्यूट करते हैं। ठीक है, इंडस्ट्रियल वेस्ट अगर अपन डायरेक्टली डाल दें तो उसमें कई तरीके के पेस्टिसाइड्स होते हैं। ठीक है, तो उन पेस्टिसाइड्स का जो soil के साथ में अगर कॉम्बिनेशन कर दिया जाए तो अगेन वो बहुत उसका पीएच लेवल जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, तो भाई वो भी हमें नहीं करना चाहिए। और लास्ट तो यही है कि वही अपन जो क्रॉप्स को बेहतर बनाने के लिए जो पेस्टिसाइड्स का भी यूज़ करते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं soil को पॉल्यूशन करने में मदद करते हैं। तो अगर इन सारी चीज़ों के नाम जिनसे मैंने बताया कि soil पॉल्यूशन होता है, अगर हम इन सभी को कम कर दें या ना करें, पॉलीथीन को यहाँ वहाँ ना फेंकें, तो हमारा जो soil है वो पॉल्यूट नहीं होगा। Soil erosion, Soil erosion अगेन हमारे ह्यूमंस की गलती की वजह से ज़्यादा होने लगा है। क्या है कि अगर अपन ने प्लांट्स नहीं लगाए, हमने ट्रीज़ को अगर हटा दिया, तो जो आपका मिट्टी है, आपकी जो soil है, जो कि इनकी रूट्स की मदद से जुड़ी हुई रहती है, बाइंड रहती है, वो इधर उधर होना शुरू हो जाएगी। जब आपने प्लांट को ही हटा दिया तो रूट्स जिनकी मदद से जो मिट्टी है, जो soil है, वो जुड़ी हुई थी, एक जगह पर टिकी हुई थी, अब वो फ्री हो जाएगी। और जैसे ही पानी आएगा, तेज़ बारिश आएगी, तेज़ हवा आएगी, तो वो अपनी जगह से यहाँ वहाँ चली जाएगी। रूट्स होती तो उनकी मदद से वो वहीं की वहीं बनी रहती, क्योंकि जो सारा विंड का प्रेशर है, सारा एयर का प्रेशर है, सारा पानी का प्रेशर है, वो तो ट्री ले लेता और वो अपनी मिट्टी को बचा लेता। लेकिन अब क्या हो गया है कि हमने इतना ज़्यादा पॉपुलेशन कर ली है कि हमें रहने की जगह ज़्यादा चाहिए, ज़्यादा रहने की जगह चाहिए तो क्या करना पड़ेगा भाई, पेड़ पौधे काटोगे, फॉरेस्ट को आप हटाओगे। जितना ज़्यादा आप डिफॉरेस्टेशन करोगे, पेड़ पौधों को काटना, जंगलों को हटाना डिफॉरेस्टेशन कहलाता है। तो जितना ज़्यादा आप डिफॉरेस्टेशन करेंगे उतने कम पेड़ पौधे हो जाएंगे, और जितना कम पेड़ पौधे होंगे उतना ज़्यादा soil एरोजन हो जाएगा। तो वेल अगर अपन ये सारी चीज़ें कि डिफॉरेस्टेशन को कम कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रीज़ लगाएं, तो ये जो soil एरोजन की प्रॉब्लम है वो भी कम हो जाएगी। Soil एरोजन को क्यों रोकना ज़रूरी है? क्योंकि भाई soil अगर अच्छी नहीं रहेगी, अच्छे से फर्टाइल नहीं रहेगी, तो हमारी जो क्रॉप्स है वो भी अच्छी तरीके से नहीं लगेगी। क्रॉप्स नहीं लगेगी तो हम किस तरह से खाएंगे पिएंगे। तो वेल यही सारे पॉइंट्स हैं जो कि आपको पॉल्यूशन और soil एरोजन के लिए प्रिवेंशन में यूज़ करना है। कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, जैसे द परसिस्टेंट बिल्ट, अब जो बिल्डिंग का बिल्डिंग जो आपका कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसको अपन कंट्रोल करें। Reduce the use of plastics, plastic का जितना कम हो सके यूज़ करें। Plastics and polythene bags are destroy the fertility of soil, hence these should be disposed of properly and if possible there should be avoid, these should be avoided. So इनको अवॉइड करना ही चाहिए। इंडस्ट्रियल पॉल्यूटेंट्स, जैसा मैंने बताया कि इंडस्ट्री के जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो भी बहुत नुकसान करते हैं। तो some waste product from industries and homes pollute the soil. These pollutant should be treated chemically to make them harmless before they are disposed of. फिर है insecticides. So other pollutants of soil include pesticides and uh, insecticides. Therefore, excessive use of these substances should be avoided. Well, कई तरीके के pollutants में pesticides और insecticides होते हैं जो कि हमारी soil को नुकसान पहुंचाते हैं, तो इनका कम यूज होना चाहिए। प्रिवेंशन soil इरोजन के लिए क्या होगा? Removal of over fertile layer of the soil by strong wind and flowing water is known as soil erosion. Following steps can be taken to reduce soil erosion. Mass awareness to reduce deforestation for industrial purposes.
बहुत ज़्यादा आपको अवेयरनेस फैलानी होगी कि डिफॉरेस्टेशन कम किया जाए, इंडस्ट्रियल के इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस के लिए जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है उसे रोका जाए। Helping local people to regenerate degrading forest. Well जो फॉरेस्ट कम हो रहे हैं, डिग्रेड हो रहे हैं, उनको वापस से बनाना करने के लिए, उनको वापस से सपोर्ट देने के लिए हमें प्लांटेशन करना चाहिए और प्लांट बहुत सारे ट्रीज हमारे फॉरेस्ट में, आसपास के एरियाज में, रिवर्स के आसपास लगाने चाहिए, ताकि भाई प्लांट लगेंगे, soil इरोजन रुकेगा, soil इरोजन के साथ अच्छी बारिश होगी, बारिश होने के साथ साथ ऑक्सीजन लेवल मेंटेन रहेगा। तो भाई प्लांटेशन के तो कई सारे फायदे हैं जो कि हमें करना चाहिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। वेल, ये क्रॉसवर्ड पजल है जिसको आपको सॉल्व करना है, which is related to your chapter number eight, chapter number eight से ही रिलेटेड है। सो, पहला क्वेश्चन क्या है इसका, डाउन में आपको लिखना है, in desert soil erosion occur through. अब जो आपकी रेगिस्तानी वाले एरिया होते हैं वहाँ पे soil इरोजन किसकी वजह से होता होगा? तो वहाँ बारिश तो होती नहीं है कि पानी की वजह से, वहाँ सबसे ज़्यादा क्या चलती है, हवा, तो विंड की वजह से। तो यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, विंड। क्लियर। आगे देखते हैं second, plantation prevents it. अब प्लांटेशन की वजह से क्या प्रिवेंट होता है? तो भाई इरोजन प्रिवेंट होता है, soil इरोजन। लेकिन यहाँ पे आपको सिर्फ सेवन वर्ड्स के लिए दिया हुआ है, तो soil की जगह आप इरोजन भी लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा आपका इरोजन। क्लियर। नेक्स्ट है clay and loam are suitable for cereals like. भाई ये जो आपके सिरेल्स टाइप की जो क्रॉप्स होती है उसका एक एग्जांपल आपको देना है। तो यहाँ पर अगर अपन देखें तो यहाँ पे जो एग्जांपल में फिट बैठ रहा है वो है वीट। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं वीट, गेहूँ। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आपका फोर्थ क्या है, this type of soil can hold very little water. अब ये जो टाइप की वाटर soil है बहुत कम पानी होल्ड करती है, तो ऐसी कौन सी soil है जो कम पानी होल्ड करे? तो वो होती है सैंड। ठीक है, तो अपन लिख देते हैं सैंड और डी, सैंडी। ठीक है, नेक्स्ट है collective names of layers of the soil. ये जो लेयर्स होती है सॉइल्स की उसको आप क्या कहते हो? तो उस लेयर्स को अपन कहते हैं हॉरिजन्स। तो भाई देख लेते हैं आपको कहाँ लिखना है, डाउन में ये हो जाएगा। ठीक, लेकिन ये नाम लिखने से पहले हम प्रोफाइल भी कहते हैं उसे, तो प्रोफाइल लिखना है या होरिजन, ये चेक कर लेते हैं। सेवन्थ क्या है, living organism in the soil, तो वो होता है अर्थवॉर्म। तो यहाँ पे अर्थवॉर्म तभी आएगा जब मैं यहाँ पे प्रोफाइल लिखूँ, तो जो कलेक्टिव नेम है वो प्रोफाइल होता है, इसलिए यहाँ पे क्या आएगा, प्रोफाइल आएगा। तो हो जाएगा P R O F I L E, profile, और यहाँ ई से निकल जाएगा आपका अर्थवॉर्म। क्या था, living organism in the earth.
क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, use should be ban to avoid soil pollution. इसका यूज नहीं करना चाहिए, तो किसका यूज नहीं करना चाहिए? पॉलीथीन्स का। ठीक है। सिक्स क्या पूछ रहा है, type of soil use to make potteries. तो पॉटरीज बनाने के लिए, पॉट्स बनाने के लिए क्या यूज करते हो आप? क्ले यूज करते हो, तो यहाँ हो जाएगा क्ले, राइट। तो यहाँ इस तरह से ख़त्म करते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर टेन को। ये देखिए सारे ऑप्शंस वही हैं जो हमने इसमें फिल किए हुए थे, ठीक है। आई होप आपको ये क्रॉसवर्ड समझ में आया होगा और इसके साथ ही हमारा NCERT सॉल्यूशन कंप्लीट होता है। तो वेल, अगर आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया है, अगर कुछ टॉपिक मिस हो गया है तो आप कैसे देख सकते हैं? आप देख सकते हैं W W dot magnet brains dot com के थ्रू। जस्ट आप जैसे ही W W dot magnet brains dot com डालेंगे, ये स्क्रीन ओपन हो जाएगी जिसमें नीचे की तरफ आपको क्लासेस दिख रहे हैं। जो भी क्लास के आप हैं जस्ट सेलेक्ट करिए। क्लास को सेलेक्ट करते साथ ही आपको बहुत सारे फोल्डर्स दिखेंगे, मतलब सारे सब्जेक्ट्स के फोल्डर्स दिखेंगे, जिसमें आप वॉच नाउ करेंगे तो वॉच नाउ करते साथ ही एक और स्क्रीन खुलेगी जिसमें भाई आपको क्या पढ़ना है, चैप्टर वन पढ़ना है, टू पढ़ना है, सारा डिस्क्रिप्शन यहाँ पर है। तो जो भी चैप्टर पढ़ना हो, उसका जो भी टॉपिक पढ़ना हो उसको क्लिक करो। क्लिक करते साथ ही आपको वीडियो दिख जाएगा। वीडियो को पूरा देखो तभी टॉपिक क्लियर होता है। उसके बाद अगर पसंद आता है तो लाइक करिए, कमेंट करके बताइए, कोई डाउट है तो भी कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इसके अलावा आप इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ और चैनल को शेयर करिए उनके साथ भी जो किसी और क्लास में हो, क्योंकि हमारे पास 100% फ्री क्लासेस हैं Kindergarten से क्लास ट्वेल्व तक। इसके अलावा कई सारे एग्जाम प्रिपरेशंस के लिए भी हमने बहुत सारे ऑनलाइन वीडियोस बनाए हुए हैं, आप बिल्कुल देख सकते हैं चैनल के थ्रू। वेल, आप चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी क्या, ताकि क्या हो कि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक तुरंत पहुंच जाए। तो वेल, मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you.